नमस्ते दोस्तों, आज का डेट है 8 नवंबर 2023 और अभी हम डिस्कस करेंगे The Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हिंदी में। तो सबसे पहले देख लेंगे एक बर्ड लोकेशन जो है तंजानिया। तंजानिया आज क्यों news में है? क्योंकि भारत और तंजानिया के बीच में 15 समझौतों पर हस्ताक्षर किया गया था कुछ दिन पहले, जो लगभग 10 अरब अमेरिकी डॉलर का है। और इसकी मुख्य बातें जो है, ये सारा जो व्यापार होगा वो राष्ट्रीय मुद्रा पे होगा, समझे? मतलब कि भारत की रुपी में भी इसका व्यापार होगा, जिससे कि हमारा जो डॉलर्स के लिए अतिरिक्त खर्च होता है एक्सचेंज रेट के साथ, तो वो कम हो जाएगा। और भी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे तंजानिया के मैप में, जिसमें हम लोग उसके सराउंडिंग कंट्रीज को डिस्कस करेंगे, वहाँ कौन-कौन से, जैसे किलिमंजारो है वो कहाँ पे स्थित है, उसके बाद वहाँ पे जो झील विक्टोरिया है, और भी चीजों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। उसके बाद अगला आर्टिकल जो है वो जाति सर्वेक्षण पेश करने के बाद बिहार ने कोटा बढ़ाकर, मतलब कि रिजर्वेशन बढ़ाकर पैंसठ परसेंट कर दिया है। तो इसको भी हम लोग विस्तार से डिस्कस करेंगे। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एससी के लिए 20 परसेंट, एसटी के लिए 2 परसेंट और ओबीसी के लिए 43 परसेंट का प्रस्ताव रखा और जिसे कल प्रस्ताव मंजूर भी कर लिया गया। बिहार कैबिनेट की पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग आदि का आरक्षण जो है वो पैंसठ फीसदी करने के प्रस्ताव को मंजूर कर लिया गया। इसी कारण यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे प्लस करेंगे तो पैंसठ परसेंट हो जाएगा, ठीक है। एससी के लिए 20 परसेंट, एसटी के लिए 2 परसेंट और ओबीसी के लिए 43 परसेंट, ठीक है। तो इसी कारण पैंसठ परसेंट को कल मंजूर कर लेगा। इसको भी हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे, इससे क्या-क्या फायदे हो सकते हैं खासकर स्टूडेंट्स को या फिर और भी पिछड़े जातियों को, ठीक है। अगला आर्टिकल जो है, एक ऐसा फैसला जो अंतर्राष्ट्रीय कानून दायित्व को बाधित करता है, a verdict that hamper international law obligations. इसमें मुख्य मुद्दा जो है वो New Delhi versus M S Nestle S A case के बीच में है, जहां पे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा वर्डिक्ट दिया गया है कि जो इनके लिए डबल टैक्सेशन है, जिसको कहा जाता है डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट, तो इसी का मुख्य मुद्दा है। क्या-क्या बातें हैं इसको हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे। उसके बाद अगला आर्टिकल जो है, सप्ताह में 70 घंटे के पीछे क्या-क्या समस्याएं हैं। मतलब कि सिंपली इसमें कहा जा रहा है कि जो कार्य करने की बात की जा रही है कि सप्ताह में लगभग 70 घंटे कार्य करना चाहिए अगर देश को तेजी से विकास करना है, परंतु यहाँ पर राइटर कह रहे हैं कि सिर्फ घंटा आवर्स को बढ़ा देने से प्रोडक्टिविटी नहीं बढ़ती है, ठीक है, कार्य का गुणवत्ता नहीं बढ़ता है। तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया है राइटर के द्वारा बैंकिंग सेक्टर के लिए। तो बैंक के लिए कहा गया है एग्जाम्पल देकर कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो दिन दिन भर रहते हैं, सुबह 9 बजे आ जाते हैं और शाम में 6 बजे आते हैं या 8 बजे भी जाते हैं बैंकिंग सेक्टर्स में, परंतु उनका जो प्रोडक्टिविटी होता है एकदम जीरो होता है, ऐसा राइटर बोल रहे थे। तो इसको हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे और इसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, और इसको बहुत ही बैलेंस तरीके से एक बैलेंस अप्रोच अपनाएंगे जिससे कि हम मेंस के आंसर राइटिंग में इसको डाल सकते हैं, क्योंकि ये लगातार जो आ रहा है सत्तर आवर्स अ वीक का जो लगातार आर्टिकल आ रहा है न्यूज़पेपर में। उसके बाद अगला आर्टिकल जो है कि viral वीडियो के बाद IT मंत्रालय ने सोशल मीडिया साइट्स को डीप नेक पर चेतावनी दी है। ठीक है, अभी हाल ही में इंस्टाग्राम पे जो एक्ट्रेस है रश्मिका मंदाना, उसी उसी का एक वीडियो को डीप फेक किया गया है। तो हम लोग पढ़ेंगे डीप फेक होता क्या है और इसके क्या-क्या नुकसान है। उस पर रश्मिका मंदाना ने कहा कि अभी वर्तमान समय में मैं एक्ट्रेस हूँ, इसी संकट जो आई है मेरे इमेज पे उसे मैं झेल गई, जिसके लिए मेरे परिवार ने सपोर्ट किया, परंतु अगर ये हाल मैं जब बारह पंद्रह वर्षों की होती तो इससे बहुत ज़्यादा समस्याएं उत्पन्न हो सकती थी मेरे जीवन में। ठीक है, तो इसी की बातें हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे क्या-क्या इस आर्टिकल में कहा जाता है। उसके बाद शुरुआत करते हैं। सबसे पहले एक बर्ड लोकेशन जो है तंजानिया। तो भारत तंजानिया दस अरब अमेरिकी डॉलर के व्यापार पर नजर रखते हुए पंद्रह समझौतों पर हस्ताक्षर करेगा। इसी, इसी पे आज हम तंजानिया लोकेशन का डिस्कशन कर रहे हैं। तो राष्ट्रीय मुद्राओं में व्यापार निपटान के लिए भारत की जो पहल है वो सराहनीय है। इसमें अनेक लाभ प्राप्त होंगे, जिसमें विनिमय दरों और विदेशी मुद्रा भंडार के संरक्षण से संबंधित लाभ भी शामिल होंगे। उसके बाद तंजानिया का हम लोग लोकेशन डिस्कस कर लेते हैं। तो तंजानिया जो है वो अफ्रीकी महाद्वीप के पूर्वी भाग में स्थित है, जिसकी सराउंडिंग्स कंट्री जो है जैसे केनिया हो गया, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, Zambia, Malawi और मोजाम्बिक से मिलता है। वहीं देश की पूर्वी सीमा जो है हिंद महासागर द्वारा निर्धारित होता है। और तंजानिया में ये याद रखिएगा बहने वाली जो प्रमुख नदियां हैं नील नदी, कॉन्गो नदी, रुफिजी नदी और रुबुमा नदी। ये याद रखिएगा तंजानिया की जो राजधानी है डोडोमा है। ठीक है, उसके बाद आगे पढ़ लेते हैं, जैसे कि किलिमंजारो एक बहुत ही महत्वपूर्ण पर्वत है जो तंजानिया क्षेत्र में है। मेनली कहा जाता है कि तंजानिया में लगभग तेईस सौ पंचानवे नामित पर्वत हैं, जिसमें सबसे ऊंचा जो है वो किलिमंजारो है, जो कि अफ्रीकी महाद्वीप का सबसे ऊंची चोटी है। तंजानिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी जो है वो स्ट्रेटो वोल्कानो माउंट मेरू, ठीक है, ये है दूसरी सबसे ऊंची चोटी जिसकी ऊंचाई जो है इकतीस सौ चौसठ मीटर है। वहीं किलिमंजारो की जो ऊंचाई है वो अंठावन सौ पंचानवे मीटर या उन्नीस हजार तीन सौ इकतालीस फीट है। तंजानिया में एक और महत्वपूर्ण चीज है विक्टोरिया झील, जो देश का उत्तर पश्चिम भाग में स्थित है। अमेरिका और कनाडा में सुपीरियर झील के बाद दूसरा सबसे बड़ा फ्रेश वाटर मीठे पानी का झील है विक्टोरिया झील, याद रखिएगा, जो तंजानिया में है और भी देशों से सराउंडेड है ये विक्टोरिया झील, जिसको हम लोग मैप में देख लेंगे। तो हम लोग मैप में देख लेते हैं, सबसे पहले इसके सराउंडिंग कंट्रीज को देख लेते हैं। तो ये मैप है जैसे कि हम लोग वर्ल्ड लोकेशन में देख सकते हैं, यहाँ पे तंजानिया लोकेटेड है, जस्ट इसके नॉर्थ में लेक विक्टोरिया है, ठीक है। अब इसको विस्तार से देख लेते हैं। जैसे इसके राजधानी जो है वो डोडोमा है, ठीक है। उसके बाद इसके सराउंडिंग कंट्रीज को देख लेते हैं तो जाम्बिया हो गया, मालावी हो गया, मोजाम्बिक हो गया, ठीक है। और इसके ईस्टर्न रीजन में इंडियन ओशन है, केनिया हो गया, युगांडा हो गया, रवांडा हो गया, यहाँ पे बुरुंडी हो गया, कॉन्गो हो गया। तो याद रखिएगा ये कुछ देश जो हैं इसके सराउंडिंग कंट्रीज हैं। यहाँ पे किलीमंजारो है, किलीमंजारो सबसे ऊंची चोटी है दक्षिण अफ्रीकी कंटिनेंट का, और यहाँ पे लेक विक्टोरिया है, देख सकते हैं, ठीक है, लेक विक्टोरिया। अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। इसमें कहा जाता है कि जाति सर्वेक्षण पेश करने के बाद बिहार ने रिजर्वेशन बढ़ाकर पैंसठ परसेंट कर दिया है, ठीक है। इसी की बात हम लोग यहाँ पे करेंगे कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि विभिन्न जातियों की जनसंख्या हिस्सेदारी के अनुरूप कोटा बढ़ाने की आवश्यकता है। उन्होंने एससी के लिए 20 परसेंट, एस के लिए 2 परसेंट और ओबीसी और ईबीसी के लिए 43 परसेंट रिजर्वेशन का प्रस्ताव रखा, जिसे बिहार कैबिनेट की पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग आदि का आरक्षण पैंसठ परसेंट करने की प्रस्ताव जो है उसे पारित कर दिया गया। सात नवंबर को बिहार विधानसभा में जाति सर्वेक्षण रिपोर्ट पेश करने के कुछ घंटे बाद बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार के नेतृत्व वाले मंत्रिमंडल ने मंगलवार को पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए राज्य में आरक्षण जो है वो पैंसठ प्रतिशत तक बढ़ाने का प्रस्ताव पारित कर दिया गया है, ठीक है। आगे कहा जाता है कि यह घटनाक्रम तब हुआ जब मुख्यमंत्री ने राज्य में अनुसूचित जाति और जनजाति के साथ ही अन्य पिछड़े वर्ग और अत्यंत पिछड़े वर्ग के लिए आरक्षण को उच्चतम न्यायालय द्वारा निर्धारित 50 प्रतिशत की सीमा से बढ़ाकर पैंसठ परसेंट कर दिया गया। ये पहला ऐसा राज्य नहीं है, पहले भी केरल के द्वारा ऐसा किया जा चुका है, ठीक है। तो ये चीजें ध्यान रखिए, कभी-कभी तमिलनाडु भी करता है ऐसा, फिर आंध्र प्रदेश भी करता है, तो जो साउदर्न स्टेट्स है ये भी पहले ऐसा किया जा चुका है। आगे कहा जाता है कि मुख्यमंत्री ने सदन में प्रस्ताव रखा कि सर्वेक्षण के मुताबिक एससी जो कि आबादी का 19 परसेंट है, याद रखिएगा ये डेटा 19.7 परसेंट जो है वो एससी है, उसको 20 परसेंट आरक्षण मिलना चाहिए। उसके बाद एसटी जो है वो जनसंख्या का, बिहार की जनसंख्या का 1.7 परसेंट है, तो उसको आरक्षण जो है वो 2 परसेंट मिलना चाहिए। और उन्होंने कहा कि ओबीसी जो आबादी का 27 परसेंट है और उन्हें 12 परसेंट आरक्षण मिलता है, जबकि अत्यंत पिछड़ा वर्ग जो है इसकी आबादी 36 परसेंट है और उन्हें 18 प्रतिशत आरक्षण मिलता है। तो नीतीश कुमार ने प्रस्ताव रखा कि दोनों समुदाय को एक साथ मिला के 43 परसेंट आरक्षण मिलना चाहिए। इस बढ़ोतरी में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10 प्रतिशत आरक्षण शामिल नहीं है, ठीक है। इस 43 परसेंट में 10 परसेंट आरक्षण शामिल नहीं है, मतलब कि इस पैंसठ परसेंट में 10 परसेंट आरक्षण शामिल नहीं है, क्योंकि ओबीसी के लिए हो गया तैंतालीस परसेंट, एससी के लिए हो गया बीस परसेंट और एसटी के लिए हो गया दो परसेंट, ठीक है। तो इस पैंसठ परसेंट में ईडब्ल्यूएस का आरक्षण नहीं है। एक वरिष्ठ सरकारी अधिकारी ने कहा कि ईडब्ल्यूएस कोटा के साथ बिहार का प्रस्तावित आरक्षण पचहत्तर परसेंट तक बढ़ जाएगा। तो यही कुछ मुख्य बातें थी जो बिहार में अभी वर्तमान समय में कास्ट बेस्ड सेंसस हुआ है और इसके क्या-क्या परिणाम देखे जा सकते हैं और भी आने वाले समय में जैसे जैसे लोकसभा का चुनाव आएगा इससे संबंधित अनेक प्रकार के निर्णय लिए जाएंगे जो रूलिंग पार्टी है, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं। अगला आर्टिकल जो है इसमें कहा जाता है कि viral वीडियो के बाद IT मंत्रालय ने सोशल मीडिया साइट्स को डीप फेक पर चेतावनी जारी की है। After viral video IT ministry issues warning to social media sites on deep fake. तो सबसे पहले हम लोग देख लेंगे कि डीप फेक होता क्या है। तो याद रखिएगा जो डीप फेक होता है उसमें किसी भी व्यक्ति का वीडियो और वीडियो ऑफ पर्सन जिसका फेस और बॉडी दोनों को डिजिटली अल्टर कर दिया जाता है, चेंज कर दिया जाता है, जो कि फॉल्स इंफॉर्मेशन को स्प्रेड करता है और ये किसी भी व्यक्ति का के प्राइवेसी का हनन करता है, ठीक है। ये किसी भी व्यक्ति का स्टेटस खराब किया जा सकता है इसके द्वारा, ठीक है। तो इसी के बारे में ये आर्टिकल दिया गया है। तो हाल ही में अभिनेत्री रश्मिका मंदाना की एक रूपांतरित क्लिप जो वीकेंड में इंस्टाग्राम पर viral हो गई, तो IT मंत्रालय ने चेतावनी दी जो कि जितने भी इंस्टाग्राम के प्लेटफॉर्म हैं उन्हें ऑनलाइन सामग्री का रूपांतरण अवैध है। डीप नेक आमतौर पर वास्तविक वीडियो पर आधारित होता है और लोगों की उपस्थिति, उनकी ध्वनि आदि को बदलने के लिए संपादित किए जाते हैं। डीप फेक क्लियर हो गया। आगे कहा जाता है कि अभिनेत्री रश्मिका मंदाना की एक तथाकथित डीप फेक वीडियो क्लिप जो है वो इंस्टाग्राम जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर viral होने के बाद इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने अब सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को नोटिस भेजा है और याद दिलाया है कि जो डीप फेक है वो कृत्य जो है ऑनलाइन प्रतिरूपण अवैध है। इससे पहले एक्टर ने एक बयान जारी कर खौफ जताया। बहुत से एक्टर ने इनका सपोर्ट किया रश्मिका मंदाना का कि ये गलत है, किसी भी व्यक्ति का डीप फेक नहीं होना चाहिए, जिसमें मंदाना की समानता थी, जिसमें एक महिला को बॉडी सूट में लिफ्ट में प्रवेश करते हुए दिखाया गया, जैसे ये रियल पिक्चर है और यहाँ पे देखिए ये लड़की रश्मिका मंदाना का फेस लगा दी है, ठीक है, इसी को कहते हैं डीप फेक। आगे कहा जाता है कि मूल वीडियो में एक ब्रिटिश भारतीय मॉडल दिखाई देती है जिसने पिछले अक्टूबर में इंस्टाग्राम पर एक क्लिप पोस्ट किया। तो मंत्रालय ने प्लेटफॉर्म को ऐसी सामग्री को 36 घंटों के भीतर हटाने की चेतावनी दी जो कि IT नियम 2021 में उल्लेखित आवश्यकता है। यह भी आग्रह किया कि उचित परिश्रम किया जाए और गलत सूचना और डीप फेक की पहचान करने के लिए उचित प्रयास करने की आवश्यकता है।
तो यही कुछ बातें थी। तो यहाँ पे सुश्री मंदाना ने कहा कि सोमवार को पहले वीडियो पर भय व्यक्त किया और क्लिप के viral होने के अनुभव को डरावना बताया। तो यही बातें थी। अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। The problem with the 70 hours a week line, मतलब कि अभी लगातार ये मुद्दा चल रहा है, लगातार आर्टिकल्स आ रहे हैं news में कि अगर वीक में 70 घंटे तक कार्य किया जाए, चाहे वो फॉर्मल सेक्टर हो या इनफॉर्मल सेक्टर हो, तो ज्यादा से ज्यादा तेजी से देश का विकास होगा। तो इसी के बारे में पढ़ेंगे कि सप्ताह में 70 घंटे से ज्यादा काम करने से क्या-क्या लाभ हो सकते हैं और क्या-क्या हानि हो सकती है। तो सुदीर्घ कार्य घंटों के पक्ष में सबसे पहले देख लेते हैं कि 70 घंटे जो कार्य किए जाएंगे उसके पक्ष में क्या-क्या कहे जाते हैं। तो जनसांख्यिकी लाभांश का लाभ उठाना, तो भारत की कुल आबादी में कार्यशील आयु आबादी की हिस्सेदारी वर्ष जो है वो 2030 तक 68.9% हो जाएगा। ठीक है, मतलब कि 68.9% जो आबादी है वो कार्यशील आबादी है, जो सबसे उच्चतर है वैश्विक पूरे विश्व भर में। अपेक्षाकृत युवा आबादी जो है वो औसतन आयु 28.4 वर्ष के साथ साथ भारत को कार्यबल के मामले में प्रतिस्पर्धात्मक लाभ प्राप्त होगा। भारत को वास्तव में एक समर्पित श्रम बल की आवश्यकता है, जहां युवा जो है वो भारतीय राष्ट्र निर्माण में योगदान के लिए प्रति सप्ताह 70 घंटे कार्य करने को तैयार हो। ठीक है, तो ये सब एक पॉजिटिव बातें हैं। जैसे यहाँ पे क्लियर ये पॉइंट याद रखिएगा कि हम लोग जितने भी डेमोग्राफिक डिविडेंड है उसका उपयोग कर सकते हैं, उससे लाभ मिलेगा। उसके बाद अनुशासित कार्य संस्कृति को बढ़ावा दे सकते हैं। भारत की कार्य संस्कृति को अत्यधिक दृढ़, असाधारण रूप से अनुशासित और मेहनती बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण बदलाव किया जा सकता है अगर हम ये 70 घंटे इन अ वीक लागू कर देते हैं। हमारे प्रयासों को कम करने और अनुत्पादक आदतों पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय यह उपयुक्त समय है कि एक पीढ़ी के समय में वह उपलब्धियां लाने के लिए पूरे मन से प्रतिस्पर्धा हुआ जाए जो पाने के लिए कई वर्ष खर्च कर चुके हैं हमारे युवा जनसंख्या जो है। तो यही बात कहा जा रहा है कि ये ज्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है कि ये प्रोडक्टिव होगा, उत्पादक होगा या नहीं होगा, पहले आप इसे लागू करें जिससे कि इसका लाभ खुद ब खुद देखने को मिलेगा। आगे कहा जाता है कि जर्मनी और जापान से सीखने की आवश्यकता है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जर्मनी और जापानियों के औसत वार्षिक कार्यशील घंटे प्रति वर्ष लगभग 2200 घंटे से 2400 घंटे के चरम स्तर तक पहुंच गया था, जो अवकाश रहित 5 दिवसीय कार्य सप्ताह के दौरान प्रतिदिन लगभग 8.3 से 9 घंटे कार्य करने के बराबर थे। फिर भी परंतु यहाँ पे यही बात कहा जाता है कि अगर 9 घंटे भी लोग कार्य करते हैं फिर भी 70 घंटे पूरा नहीं पड़ते हैं। तेजी से प्रगति कर रहे हैं भारत जैसे विशाल राष्ट्र में पारंपरिक 5 दिवसीय कार्य सप्ताह की व्यवस्था इसके लक्ष्यों को पूरा नहीं कर पाएगी। तो वर्तमान पीढ़ी जो है वो भारत को दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने की, की नियति लेकर आई है और उसे इस प्रयास के लिए प्रतिबद्ध रहना चाहिए। तो ये सब पॉजिटिव पॉइंट्स है, याद रखिएगा। श्रम उत्पादकता में सुधार हो जाएगा अगर हम लोग ये 70 घंटे इन अ वीक को लागू कर देते हैं। भारत की कार्य उत्पादकता जो है वो विश्व में न्यूनतम में से एक है।
जब तक हम अपनी कार्य उत्पादकता में सुधार नहीं करेंगे, हम उन देशों के साथ प्रतिस्पर्धा कंपटीशन नहीं कर पाएंगे जो व्यापक प्रगति कर चुके हैं, जो डेवलप्ड कंट्री है। तो कौशल विकास का यही अवसर है। आवश्यकता नहीं है कि पूरे सत्तर घंटे विशेष रूप से अपनी नियोक्ता कंपनी को ही समर्पित किया जाए। इसके बजाय कोई व्यक्ति अपनी पेशेवर जिम्मेदारियों के लिए 40 घंटे आवंटित कर सकता है और 30 घंटे व्यक्तिगत। मतलब कहा जाता है कि जरूरी नहीं कि एक ही कार्यालय में, एक ही ऑफिस में, एक ही कार्य के पीछे आप वीक में 70 घंटे दें। ऐसा भी हो सकता है कि 40 घंटे आप प्रोफेशनल लाइफ में दें और 30 घंटे आप और ऑप्शनल किसी जगह कार्य करते हैं, दूसरे जगह कार्य करते हैं तो वहां पे 30 घंटे दें, या पर्सनल कोई कार्य है जो प्रोडक्टिव है तो वहां 30 घंटे दें। तो यही बातें कहा जा रहा है कि 30 घंटे व्यक्तिगत कौशल बढ़ाने के लिए भी आगे बढ़ाया जा सकता है। मुख्य बात है कि अपनी विशेषता के चुने हुए क्षेत्र में महारत हासिल करने के लिए भी आवश्यक अतिरिक्त घंटों का निवेश करना लाभकारी हो सकता है। अब देख लेते हैं इसके विरुद्ध क्या-क्या तर्क है कि अगर 70 घंटे इन अ वीक कार्य किया जाएगा तो इसमें क्या-क्या नकारात्मक बातें आती है। तो जैसे कि सुदीर्घ कार्य घंटा से उत्पादकता में गिरावट आ जाएगी। अगर लंबे समय तक लोग कार्य करेंगे, लगभग 14 घंटे के आसपास कार्य करेंगे प्रतिदिन, जिससे क्या होगा कि उनके कार्य करने से उनके कार्य की उत्पादकता में जो प्रोडक्टिविटी है उनकी गुणवत्ता में कमी आ जाएगी, क्वालिटी ऑफ वर्क जो है वो खराब होता जाएगा। विभिन्न अध्ययन लगातार दिखाते हैं कि प्रति सप्ताह 50 घंटे कार्य करने के बाद उत्पादकता में व्यापक गिरावट आने लगती है, जबकि 55 घंटे के बाद इसमें और भी गिरावट आने लगती है। प्रत्येक सप्ताह कम से कम एक पूर्ण दिन अवकाश का अभाव सामग्री जो है वो प्रति घंटा आउटपुट पर नकारात्मक प्रभाव डालता है। जर्मनी और जापान के कार्य घंटों को कम करते हुए उत्पादकता में वृद्धि की, जहां औसत वार्षिक कार्यशील घंटे घटकर अभी वर्तमान समय में जो जर्मनी और जापान है वहां पे लगभग 1400 से 1600 घंटे कार्य किए जाते हैं इन अ वीक, ठीक है। आगे कहा जाता है कि कार्य और जीवन संतुलन में असंतुलन पैदा हो जाएगा, अनबैलेंस हो जाएगा। पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ दोनों अनबैलेंस हो जाएगा अगर हम लोग 14-14 घंटे प्रतिदिन कार्य करते हैं। तो सुदीर्घ कार्य घंटों से भारी थकान, कार्य संतुष्टि, जॉब सेटिस्फैक्शन की कमी और कार्य जीवन संतुलन मतलब कि वर्क लाइफ इक्विलिब्रियम में असंतुलन की स्थिति बन जाएगी। और लंबे समय कार्य करने का अर्थ है खेल और मनोरंजन जैसी गतिविधियों के लिए कम समय मिलेगा। उल्लेखनीय है कि जर्मनी और जापान के लोगों की तुलना में भारतीय इस गतिविधि में ऑलरेडी पीछे हैं। तो कहा जाता है कि खेल और मनोरंजन जैसे कार्यों में भी भाग लेना आवश्यक है अगर आपको अपने कार्य की गुणवत्ता को बढ़ाना है। तो कार्य घंटों के विस्तार से शारीरिक और मानसिक थकान उत्पन्न हो जाती है। परिवार को दिया जाने वाला समय कम हो जाएगा और शरीर की प्रकृति जो होगा, जो रिलैक्स करने का क्षमता होगा, वो प्रक्रिया में बाधा डालेगा। जो समय सबसे ज्यादा उपयोग किया जाएगा, अगर चौदह-चौदह घंटे कार्य करेंगे तो शरीर का थकान ही खत्म नहीं हो पाएगा, ठीक है।
अब आगे कहा जाता है स्वास्थ्य संबंधी प्रभाव, निद्रा संबंधी परेशानियां उत्पन्न हो जाएगी, अनेक बहुत ज्यादा प्रेशर रहेगा। उसके बाद हृदय संबंधी रोग का खतरा बढ़ जाएगा, फास्ट फूड और अनियमित आहार ग्रहण करते समय के कारण मोटापा भी बढ़ जाएगा। मानसिक स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं जिसमें तनाव स्तर भी बढ़ जाएगा और अवसाद की भी समस्याएं आ सकती है, डिप्रेशन में जा सकते हैं लोग। उसके बाद कार्यशील महिलाओं पर अतिरिक्त बोझ आ जाएगा, जो लोग जो महिलाएं कार्य करती है, ठीक है, उन पे भी ज्यादा बोझ आ जाएगा, चौदह चौदह घंटे कार्य करेगी। अभी तो फैमिली को वो बैलेंस कर पाती है, ठीक है, परंतु जब इतना लंबा कार्य करेगी तो वो बहुत ही कम शामिल हो पाएगी देश के विकास में, ठीक है, वो घर में ही रह जाएगी। तो अत्यधिक कार्य घंटे कार्यशील महिलाओं के लिए, जो वर्किंग महिलाएं हैं उनके लिए अपने बच्चों की देखभाल की जिम्मेदारी को प्रबंधित करने के दृष्टिकोण से चुनौतीपूर्ण हो जाएगा और सुदीर्घ कार्य घंटों और पारिवारिक उत्तरदायित्व से जूझना जो है वो कार्यशील महिलाओं के करियर की प्रगति में बाधक उत्पन्न कर सकता है। आगे कहा जाता है कि भारत ने क्या-क्या किया है। भारत में उत्पादकता और दक्षता में सुधार के लिए अनेक प्रकार के सरकारी योजनाएं ऑलरेडी चलाए गए हैं, जैसे कि कौशल विकास का पहल। सरकार ने कार्यबल की रोजगार योग्यता की समृद्धि के लिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, उसके बाद राष्ट्रीय कौशल योग्यता फ्रेमवर्क, तो ये सारी चीजें देख सकते हैं। डिजिटल इंडिया हो गया, मेक इन इंडिया हो गया, स्टार्टअप इंडिया हो गया, उसके बाद यहाँ पे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, ये सारी चीजें पहल जो सरकार के द्वारा की गई है जिससे कि हम अपने वर्क इफिशियंसी को बढ़ा सके, वर्किंग आवर्स को बढ़ा सके और हमारा जो वर्किंग क्वालिटी है, प्रोडक्टिविटी है, वो भी प्रभावित ना हो, वो भी ज्यादा बेहतर हो जाए। इसी के लिए हम लोग यहाँ पे नेशनल इंडस्ट्रियल कॉरिडोर डेवलपमेंट कर रहे हैं। देश भर में औद्योगिक गलियारे विकसित करने से निवेश आकर्षित होंगे, रोजगार सृजित होंगे और आर्थिक विकास को भी प्रोत्साहन में मदद मिलेगा। वहीं अनुसंधान और नवाचार के लिए भी सरकार प्रोत्साहित कर रही है, जैसे अटल इनोवेशन मिशन, उसके बाद जैव प्रौद्योगिकी उद्योग अनुसंधान सहायता परिषद, जिसको कहा जाता है biotechnology industry research assistant council, जैसे कार्यक्रम जो है वो अनुसंधान एवं नवाचार के लिए सहायता एवं प्रोत्साहन प्रदान कर सकता है। उसके बाद कर में सुधार किया गया, जैसे जीएसटी जैसे नए नए स्लैब लाए जा सकते हैं और हर एक बार समीक्षा होती है, ठीक है, तो इसे की और बेहतर स्लैब बनाया जा सके, व्यवहारिक स्लैब रहे। तो जीएसटी का कार्यान्वयन जो है वो कराधान को सरल बनाता है और व्यवसायों के लिए दक्षता को बढ़ाता है। आगे कहा जाता है कि कार्य और जीवन के बीच संतुलन कैसे बनाएं, जैसे प्रौद्योगिकी के माध्यम से उत्पादकता हम बढ़ा सकते हैं। जरूरी नहीं है कि सत्तर घंटे कार्य करने की आवश्यकता है, क्योंकि यहाँ पे राइटर एक एग्जाम्पल दिए थे, मैं शुरुआत में भी बताया था कि वो बैंक में कार्य करते थे और बोले वहां पे कि बहुत से मैं लोगों को देखा हूं कि वो पूरा का पूरा टाइम छह घंटे आठ घंटे नौ बजे आने के बाद लगातार ये आठ बजे जाते थे, मतलब कि लगभग ग्यारह घंटे ऑफिस में रहते थे, लेकिन उनकी जो प्रोडक्टिविटी थी वो जीरो थी। बहुत से लोग दो तीन घंटे ही कार्य करते थे, लेकिन बहुत ज़्यादा अमाउंट में वो कार्य को बेहतर तरीके से करने में सक्षम होते थे। तो ये जरूरी नहीं है कि किसी का वर्किंग आवर बढ़ा देने से आपकी जो वर्क की प्रोडक्टिविटी है वो भी बढ़ जाए। तो प्रक्रियाओं को सुव्यवस्थित करने, मैनुअल कार्यों को कम करने और मतलब कि जो फिजिकली किया जाता है, इंसान अपने हाथों से करता है, उसी को मैनुअल कार्य कहा जाता है, उसको कम करने, ज़्यादा से ज़्यादा मशीनों का उपयोग करने की बात की जा रही है। और दक्षता में सुधार करने, जैसे कि स्किल बढ़ेगा तो जिससे जितने भी वर्कर्स हैं वो दूसरे इंडस्ट्री में अच्छे पद पे भी जा सकते हैं। तो यही बात कहा जाता है दक्षता में सुधार लाने के लिए। आगे कहा जाता है दक्षता में सुधार मतलब कि इफिशियंसी बढ़ेगी, जैसे कि जितना डिजिटलाइजेशन होगा, जितना मशीन से कार्य होगा, उतना अच्छा से और एक तरीके से होता है। क्योंकि इंसान क्या होता है, जैसे शुरुआत में काम करना क्या तो उसकी इफिशियंसी अच्छी रहती है, लेकिन तीन चार घंटे बाद उसकी इफिशियंसी कम होने लगती है। तो यही बात कहा जाता है कि ज्यादा से ज्यादा मशीन पे हम लोग निर्भर होंगे, ज्यादा से ज्यादा वर्कर्स को स्किल्ड करेंगे, डिजिटल प्रौद्योगिकी एवं कृत्रिम बुद्धिमत्ता मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अपनाएंगे, तो जिससे हमारा प्रोडक्टिविटी है और बेहतर होगा। उन्नत उपकरणों का उपयोग करेंगे और नए नए सिस्टम्स का लाभ उठाने के लिए कार्यबल को आवश्यक कौशल से लैस करने के लिए तकनीकी शिक्षा में निवेश करेंगे, जिससे हमारा प्रोडक्टिविटी बढ़ सकता है और हमारा वर्किंग क्वालिटी भी बढ़ जाएगा। तो आउटपुट पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए कि हम लोग जो कार्य के लिए आए हैं वो कार्य कितना जल्दी कंप्लीट करते हैं, ये नहीं कि हम लोग कितना समय इस कार्य के पीछे रहे। ठीक है, ध्यान रखना है कि कार्य को कंप्लीट करने की बात की जा रही है राइटर के द्वारा कि कार्य स्थल पर बिताया गया समय आवश्यक रूप से उच्च उत्पादन या उत्पादकता से संबंधित नहीं है। उत्पादकता समय और पूंजी दोनों पर निर्भर करता है, इस, इसलिए ये उपयुक्त साधनों और संसाधनों में निवेश करना आवश्यक हो सकता है, जैसे मशीनरीज में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में लो, लोगों को स्किल्ड बनाने के लिए ज्यादा से ज्यादा ट्रेनिंग करने की कराने की आवश्यकता है। आगे कहा जाता है विकास और आशाजनक भविष्य को बढ़ावा देना। युवाओं को प्रेरित करने के लिए हमें उन्हें ऐसी भूमिका में रखना चाहिए जो चुनौती पेश करते हों, विकास को बढ़ावा दे। जब कठोर श्रम एक आशाजनक भविष्य की राह दिखाता है तो व्यक्ति स्वाभाविक रूप से अपना सर्वश्रेष्ठ देने का प्रयास करता है। ये लाइन बहुत ही अच्छा है, ठीक है। जब कठोर परिश्रम एक आशाजनक भविष्य की, जैसे हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं किस उम्मीद से कि यूपीएससी क्रैक करना है, ठीक है। अगर हमारा टारगेट फिक्स नहीं होगा, आज यूपीएससी का तैयारी कर रहे हैं, कल एसएससी का तैयारी कर रहे हैं, परसों बैंकिंग का तैयारी कर रहे हैं, तो फिर कोई भी एग्जाम नहीं निकल पाएगा। इसी पे यहाँ पे कहा जाता है कि जब कठोर श्रम एक आशाजनक भविष्य की राह तय करता है तो व्यक्ति स्वाभाविक रूप से अपना सर्वश्रेष्ठ देने लगता है। अभी खुद ही देख सकते हैं कि जिस समय हम लोग टेंथ में पढ़ते थे उस समय देख सकते हैं कि इतना सीरियस रहते थे जितना अभी यूपीएससी के समय में सीरियस रहते हैं। तो यही बातें हैं कि जब हमें अपना भविष्य की राह दिखने लगता है तो ऑब्वियसली सबसे सर्वश्रेष्ठ अपना व्यक्ति देने लगता है। तो संगठनों को पारदर्शिता, विश्वास और योग्यता की संस्कृति को बढ़ावा देना चाहिए। स्व देखभाल को प्राथमिकता देना चाहिए। उन गतिविधियों के लिए समय निकालना सुनिश्चित करें जो रिलैक्स और रिचार्ज होने में मदद करे, जैसे व्यायाम करना, उसके बाद शौकिया गतिविधियों से संलग्न और परिजनों से बातचीत करना। प्रत्येक रात कम से कम सात से आठ घंटा सोने की आवश्यकता है ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि शरीर एवं मस्तिष्क को आराम पाने और रिलैक्स होने का समय मिला है। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था जिससे कि सिर्फ वर्किंग आवर्स के पीछे नहीं भागे, स्किल्स के पीछे भागे, नए नए टेक्नोलॉजी, एआई टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाएं, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रेरित करें, ठीक है, मोटिवेट करें जिससे कि वो कार्य कर सके। तो यही सारी चीज़ें अगर ऐसा किया जाता है देश में तो जो कार्य है उसकी प्रोडक्टिविटी, उसकी गुणवत्ता, क्वालिटी इंक्रीज होगी। अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। इसमें कहा जाता है a verdict that hampers international law obligations, मतलब कि एक ऐसा फैसला जो अंतर्राष्ट्रीय कानून दायित्वों को बाधित करता है। अभी हाल में सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिया गया एक मामला था, ये मामला देख सकते हैं New Delhi versus M S Nestle SA case में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो मोस्ट फेवर्ड नेशन होता है वहां पे 10 परसेंट डी मतलब कि डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट, इसी की बात करेंगे हम लोग कि कहाँ क्या क्या मुद्दा है। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसमें शामिल क्या क्या पक्ष है। तो इस मामले में भारतीय कर अधिकारियों और देश के एक समूह के बीच विवाद शामिल था जो भारत के साथ विभिन्न डीटीएए मतलब कि डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट के पक्षधर थे। तो इस देश में जो था वो स्विट्जरलैंड, नीदरलैंड और फ्रांस शामिल था। विवाद का जो मुख्य मुद्दा है डीटीएए इसी का है, ठीक है, के भीतर कुछ प्रावधानों की व्याख्या की थी जो पूंजीगत लाभ, ठीक है, पूंजीगत लाभ के कराधान से संबंधित है, मतलब कि जो बेनिफिट्स हो रहे हैं उसमें टैक्स लगाने की बात थी। तो कर विवाद क्या है कि मामले के केंद्र में विदेशी निवेश द्वारा, तो विदेशी निवेशक जो हैं, जो फॉरेन इन्वेस्टर हैं, एक भारतीय कंपनी में शेयर की बिक्री पर पूंजीगत लाभ कर से संबंधित कर विवाद है। मुख्य मुद्दा इस बात के इर्द गिर्द घूमता है कि क्या ये विदेशी निवेशक जो हैं वो डीटीए मतलब कि डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट में निर्दिष्ट कम दर के पात्र थे या वे भारतीय आयकर अधिनियम के अनुसार कराधान की उच्च दर के अधीन थे। तो इसी का बात कर रहा है कि ये जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं ये जो अपने बेनिफिट्स हैं, प्रॉफिट्स हैं, उसमें पांच परसेंट देंगे या फिर दस परसेंट देंगे, इसी का मुख्य मुद्दा है। भारत सरकार के द्वारा बोला गया कि दस परसेंट देने के लिए, लेकिन स्लोवाकिया जो है वो पांच परसेंट दे रही है। तो स्लोवाकिया उस समय ये एग्रीमेंट साइन नहीं की थी। इसी में कहा जाता है कि घटनाओं का कालक्रम क्या क्या है, जैसे जिन घटनाओं के कारण विवाद हुआ उसका क्रम जो है वो इस तरह है, जैसे कि संधि प्रावधान मतलब कि एग्रीमेंट के क्या क्या प्रावधान थे, तो डीटीए में विशेष प्रावधान होते हैं जो पूंजीगत लाभ सहित विभिन्न प्रकार की आय पर लागू कर दरों की रूपरेखा तैयार करते हैं। भारत और उनके जो एग्रीमेंट मेंबर्स होते हैं, जितने भी एग्रीमेंट करने वाले कंट्रीज होते हैं, भागीदारियों के बीच बातचीत के माध्यम से इन प्रावधानों पर सहमति जताई जाती है। ओईसीडी सदस्य, ओईसीडी का क्या मतलब होता है? तो ओईसीडी का मतलब होता है organisation for economic cooperation and development, या इसमें लगभग अभी 38 नेशंस हैं, ठीक है। तो विवाद के दौरान भारत के साथ डीटीएए में शामिल कुछ देश, विशेष रूप से स्विट्जरलैंड, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन ओईसीडी के सदस्य बन गए। तो ट्रिगर पॉइंट क्या है कि ओईसीडी में अपनी सदस्यता के बाद देशों ने भारत के साथ अपने डीटीएए में विशेष एक लाभ की सीमा को कम करने के लिए बात की गई। मतलब कि जैसे अगर भारत में कोई इन्वेस्ट कर रहा है फॉरेन इन्वेस्टर, तो उसे जितने भी प्रॉफिट हुए हैं उसमें टैक्स को कम करने की बात की जा रही है, क्योंकि ये ओईसीडी का मेंबर है। तो भारत के द्वारा कहा जा रहा है कि जब आपके साथ एग्रीमेंट हुआ था उस समय ये भारत, इस समय ये देश जो है वो ओईसीडी का मेंबर नहीं था। तो इसी में अधिसूचना में कहा जाता है कि विदेशी देशों ने दावा किया कि संधि के अनुसार भारत आयकर अधिनियम की धारा 90 के तहत एक लाभ की सीमा खंड की स्वीकृति को अधिसूचित करने के लिए बाध्य था। आगे कहा जाता है कि भारत में विदेशी निवेशकों के सामने सबसे बड़ी चुनौती में से एक है एक कराधान उपायों में अनिश्चितता, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियर कहा जाता है कि यहाँ पे भारत में टैक्सेशन के मामले में अनिश्चितता है। कराधान संबंधी इम्प्रोबेबिलिटीज न केवल कार्यपालिका बल्कि न्यायपालिका कार्यों में भी दिखाई देता है। इससे विदेशी व्यापारियों के लिए भारत में व्यापार करना मुश्किल हो सकता है। मूल्यांकन आधिकारिक सर्कल नई दिल्ली बनाम नेस्ले, जो शुरुआत में मैंने लिखा, ठीक है, नेस्ले एस ए मामला में भारत के सर्वोच्च न्यायालय का हालिया फैसला, जिसने नेस्ले और ऑस्ट्रेलिया, नेस्ले जो है वो एक स्विट्जरलैंड की कंपनी है और ऑस्ट्रेलिया जो है वो यूरोपियन यूनियन की कंपनी है, जैसे निगमों से जुड़ी 11 याचिकाओं का निपटान किया गया हाल में। The supreme court of India, तो इसी मामले में कहा जाता है कि महत्वपूर्ण सवाल यह है कि क्या भारत द्वारा हस्ताक्षरित डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट जैसी कर संधियों में सबसे पसंदीदा मतलब कि मोस्ट फेवर्ड नेशन खंड को धारा 90 के तहत अधिसूचना के बिना भारत में प्रभावी किया जा सकता है। आयकर अधिनियम यह प्रावधान भारत को किसी आय पर दो बार कर लगाने से बचाने के लिए अन्य देशों के साथ कर संधियों पर हस्ताक्षर करने की अनुमति देता है। तो यही मुख्य मुद्दा है, ठीक है, जो डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस, एक ही कार्य के लिए दो बार टैक्स देने की बात नहीं करता है। लेकिन यहाँ पे मोस्ट फेवर्ड नेशन की बात की जा रही है तो नीदरलैंड, फ्रांस और स्विट्जरलैंड के साथ भारत के द्विपक्षीय डीटीएएस एग्रीमेंट किए गए हैं। तो ये तीनों देश जो हैं वो आर्थिक सहयोग मतलब कि ओईसीडी।
Organisation for Economic Cooperation and Development के सदस्य हैं, पर 10 परसेंट विदेशी कंपनियों की भारतीय संस्थानों द्वारा भुगतान किए गए लाभांश पर कर लगाने की जो आवश्यकता है वो नीदरलैंड, फ्रांस और स्विट्जरलैंड के लोग से असहमत हैं। तो इस डीटीए में एमएफएन प्रावधान भी शामिल है। तो इस प्रकार यहाँ पे मुख्य बात किया जा रहा है कि इस फैसले से विदेशी निवेशकों पर अनुमानित ग्यारह हजार करोड़ रुपए का कर्ज बोझ आ गया है। ठीक है, आगे एक बात और कहा जाता है कि ओईसीडी का जो सदस्य है उन देशों तक ही सीमित है जो इस संधि पर हस्ताक्षर किए जाने के दिन सदस्य थे। तो यहाँ पे उस समय ये सदस्य नहीं थे। तो मुख्य बात यही पर कहा जा रहा है it is an association of, जैसे ओईसीडी जो है वो Organisation for Economic Cooperation and Development का बात कर रहा है। It helps member countries formulate economic and social policies, members and key partners. यहाँ पे मैक्सिमम जो मेंबर्स हैं वो लगभग 80 परसेंट ऑफ वर्ल्ड ट्रेड को यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं। तो यही बात कहा जा रहा है कि जो स्विट्जरलैंड का मामला है वो ओईसीडी का जो मेंबर है वो बाद में बना। तो यह हैरान करने की बात है कि शीर्ष अदालत मतलब कि सुप्रीम कोर्ट की बात की जा रही है, ने एक अंतर्राष्ट्रीय संधि में किसी शब्द की व्याख्या करने के लिए घरेलू व्याख्यात्मक तकनीकों का इस्तेमाल किया। तो ये किया जा सकता है क्योंकि जो हमारा देश है हम अपने रूल्स अपने अनुसार से बनाते हैं। जैसे अमेरिका में जाएंगे तो इंडिया का रूल नहीं चलेगा, वो अमेरिका का ही रूल चलेगा। तो इस तरह की जहां तक की बात है अगर ग्रुप्स की, तो ग्रुप का जो सम, जो ग्रुप्स के अनुसार जो नियम बनाए जाते हैं वहां पर सभी लोगों की सहमति होती है। तो इस तरह की व्याख्या आर्थिक संधियों में एमएफएन मतलब कि मोस्ट फेवर्ड नेशन जैसे गैर भेदभाव मामलों को शामिल करने के उद्देश्य को विफल करता है। तो एक संधि में एमएफएन यह सुनिश्चित करता है कि संधि पर हस्ताक्षर करने वाले देशों में से किसी एक के द्वारा किसी तीसरे देश को दिए जाने वाले भविष्य के लाभ उसके संधि भागीदारियों के लिए स्वचालित रूप से उपलब्ध हो जाएंगे। तो यही बातें यहाँ पे कही जा रही है कि यहाँ पे द्वैत बात मतलब कि ड्यूलिज्म स्ट्राइक्स बैक, मतलब किसी चीज का दो विपरीत या विपरीत पहलुओं में वैचारिक भेदभाव, मतलब कि भारत कह रहा है हम सही हैं और जितने भी इन लोगों पे अभी टैक्स का नया बोझ आया है, चाहे वो स्विट्जरलैंड हो या फिर फ्रांस हो, तो ये लोग बोल रहे हैं कि हम सही है। अब मुद्दा जो है ओईसीडी का है, तो बहुत से देश जो थे ओईसीडी के उस समय मेंबर नहीं थे जब ये एग्रीमेंट हुआ था डीटीएए का। तो यही बातें कही जा रही है कि वकालत की जिसमें अंतर्राष्ट्रीय कानून घरेलू स्तर पर तब तक लागू नहीं किया जा सकता जब तक कि इसे सक्षम कानून के माध्यम से नगर पालिका कानून में परिवर्तित नहीं किया जाता। इसी यही मुख्य बात है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा ऑर्डर दे दिया कि उन्हें ग्यारह हजार करोड़ का टैक्स भरना पड़ेगा। तो ये थी कुछ मुख्य बातें जो आज के आर्टिकल में थे। कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट करके बताएं और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।